थाइलेंड में घटी इस घटना में जब घर में टीवी देख रहे आदमी को दीवार के प्लास्टर में कुछ साप सिसकने की आवाज सुनाई दी तो उसने तुरंत स्नेक रिस्क्यू टीम को जाच के लिए बुला लिया और फिर हथोड़े से प्लास्टर तोड़ने पर दीव से 9 फीट लंबा पाइथन निकाला गया जो वहाँ पर काफी दिनों से फसा हुआ था और सुरक्षित जगहें पर उसे छोड़ दिया गया ये लोग खदरनाक और खुंकार बागों के बीच में ट्रिप पर आये हैं जिससे ये आदमी हीरो बनने के लिए बस के उपर चड़ झाले